शोले की शूटिंग के दौरान देरी होने पर घर नहीं जाते थे धर्मेंद्र, पास की कुटिया में ही गुजार लेते थे रात। हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र और हेमा मालिनी स्टारर film शोले को कौन भूल सकता है। ऐसे में क्या आपको पता है कि जब धर्मेंद्र को शूटिंग में लेट हो जाता था तो वह घर नहीं जाते थे। इस किस्से के बारे में उन्होंने खुद एक बार बताया था। दोस्तों, रमेश सिप्पी की बहुत चर्चित फिल्म शोले को भला कौन भूल सकता है। इसमें अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की तिगड़ी को काफ़ी लोगों ने पसंद किया था। इनकी तिगड़ी ने पर्दे पर कमाल ही कर दिया था। उनकी एक्टिंग ने सभी का दिल जीत लिया था। फिल्म की रिलीज को उनचास साल पूरे हो चुके हैं दोस्तों, लेकिन आज भी इसका एक एक दृश्य सभी को याद है। ऐसे में आपको इस मूवी से जुड़ा एक किस्सा बता रहे हैं। जब धर्मेंद्र इसके सेट से ही घर नहीं जाया करते थे, वो शूटिंग लोकेशन के पास की कुटिया में ही रात गुजार लेते थे। इसके बारे में उन्होंने और अमिताभ बच्चन ने खुद बताया था। दोस्तों, दरअसल एक बार अमिताभ बच्चन के शो केबीसी के सेट पर हेमा मालिनी और शोले के डायरेक्टर रमेश सिप्पी पहुंचे थे और उस दौरान दोनों ने फिल्म को लेकर बिग बी से मज़ेदार बातें की थी और उसी बीच वीडियो कॉल पर धर्मेंद्र को भी ले लिया गया था। फिल्म की शूटिंग से जुड़े किस्से को याद करते हुए रमेश सिप्पी ने बताया था कि फिल्म की शूटिंग 2 अक्टूबर को शुरू होनी थी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका था। उस दिन गांधी जयंती थी तो कैसे गोली बारूद का इस्तेमाल किया जा सकता था। उस दिन इतनी बारिश हुई थी कि शूटिंग कैंसिल हो गई थी। फिर अगले दिन भी बरसात हुई थी तो उस बीच केवल बिग बी और जया बच्चन का चाबी देने वाला सीन ही शूट हो पाया था। इस पर अमिताभ बच्चन बताते हैं कि जया बच्चन फिल्म की शूटिंग के दौरान प्रेग्नेंट थी, इस वजह से वह कई बार श्वेता बच्चन को कहते हैं कि उन्होंने भी इस फिल्म में काम किया है। इसके बाद अमिताभ बच्चन ने धर्मेंद्र से जुड़ा किस्सा शेयर किया। उन्होंने बताया कि जब भी कभी भी उन्हें शूटिंग में लेट हो जाता था तो वह घर ही नहीं जाते थे, वह कहते थे कि यहीं सो जाता हूँ। बिग बी बताते हैं कि इसके बाद धर्मेंद्र कुछ नहीं करते थे, बल्कि वो पास की कुटिया में जाते थे और वहीं पर सो जाते थे। फिर भी कहते थे कि बाहर बड़ा अच्छा खुला आसमान है, वो वहीं पर पड़े रहते थे। अमिताभ बच्चन बताते हैं कि फिल्म की स्टार कास्ट और टीम के के बीच भाईचारा था, वो मिलजुल कर रहते थे। धर्मेंद्र और बिग बी साथ में एक ही गाड़ी में जाते थे। दोस्तों, Hindi movie ब्लॉकबस्टर शोले के स्टार कास्ट के रियल स्टोरी आपको कैसी लगी जरूर कमेंट में बताइएगा। video अच्छी लगी तो video को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। मिलते हैं नई video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।